नमस्कार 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 दोस्तों, मैं niklesh Jain Hindi ChessBase India channel पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, फीडे विश्व शतरंज ओलंपियाड शुरू होने में अब सिर्फ गिनती के दिन बाकी हैं, कह सकते हैं हम कि नौ दिन बाकी हैं और नौ दिन बाद विश्व शतरंज ओलंपियाड जो है उसकी शुरुआत हो जाएगी। आ, 2018 के बाद ये पहला मौका होगा जब मैं खुद शतरंज ओलंपियाड में जो है वो नहीं मौजूद होऊंगा, लेकिन Hindi ChessBase India पर आपको लाइव कमेंट्री चेस ओलंपियाड की पूरी की पूरी जो है वो मिलने वाली है और बहुत ही मज़ा आने वाला है, क्योंकि बहुत संभव है कि हमारे पास जो है, हम देख कोशिश कर रहे हैं कि हमारे पास वीडियो राइट्स भी हों ताकि आप वीडियो भी देख सकें खिलाड़ियों के कमेंट्री के साथ। तो इस पर जो है हमारी नज़र जो है, आपकी नज़र हमारी नज़र दोनों की बनी रहेगी। खैर अभी बात करेंगे, आज है एक सितंबर, तो फीडे की नई रेटिंग लिस्ट आई है। इसका असर शतरंज ओलंपियाड में भी पड़ने वाला है, आने वाले टाइम में भी पड़ने वाला है। लेकिन फिलहाल हम देखते हैं कि विश्व रैंकिंग में भारतीय खिलाड़ियों की और दुनिया भर के खिलाड़ियों की, प्रमुख खिलाड़ियों की क्या हालत जो है वो रही है। आ, आप यहाँ पर फिलहाल जो तस्वीर देख रहे हो ये Magnus Carlsen जो ओपन सेक्शन में नंबर वन है मेंस में, फिर वुमेन्स में हुई फान, जूनियर्स में एक अंक का फासला आया, इससे पहले गुकेश थे, अब अब्दुल सत्तारोव हो गए हैं एक अंक के फासले की वजह से नंबर वन। और जूनियर बालिका खिलाड़ियों में भारत की दिव्या देशमुख जो है वो नंबर एक पर बनी हुई है। और इसके अलावा भी जो खबरें हैं उस पर हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं रैंकिंग मेंस की। तो कार्लसन को तो भाई कोई डिगा नहीं पा रहा है, कार्लसन अट्ठाईस सौ बत्तीस रेटिंग के साथ बरकरार हैं, ग्यारहवां साल होने को आ रहा है और वो विश्व के नंबर एक खिलाड़ी जो है वो बने हुए हैं। हिकारू नाकामुरा 2802 रेटिंग को ब्रेक किया है उन्होंने एक बार फिर से 2800 के प्लस को, और दूसरे स्थान पर हैं। करवाना सत्ताईस सौ अंठानवे तीसरे स्थान पर, भारत के अर्जुन एरिगैसी सत्ताईस सौ अठहत्तर। इस रेटिंग लिस्ट में अर्जुन ने कोई मैच नहीं खेला है, तो वही की वही रेटिंग है जो पिछले महीने थी। सबसे बड़ा जो बदलाव है टॉप टेन में अली रेजा की एंट्री है, क्योंकि अली रेजा जो है वो सत्ताईस सौ सड़सठ पॉइंट्स के साथ सिंकी फील्ड कप में उन्होंने शानदार प्रदर्शन किया है, जंप मारा है सीधे, और वो यहाँ पर जो है सुधार करते हुए अपनी विश्व रैंकिंग में पांचवें स्थान पर पहुंच गए। अब्दुल सत्तारोव ने ए, दो अंक सुधारे हैं अपनी विश्व रैंकिंग में और वो सत्ताईस सौ छियासठ पर पहुंच गए हैं। वो भी अच्छा खेले थे सिंकी फील्ड कप में। गुकेश के सारे मैच ड्रॉ थे सिंकी फील्ड कप में। गुकेश टू सेवन सिक्स फोर, मतलब एक पॉइंट का लॉस हुआ है उनको, सातवें स्थान पर हैं। वे ई सत्ताईस सौ बासठ अंकों के साथ आठवें, नेपोमिन्सी नौवें स्थान पर खसक गए हैं। सिंकी फील्ड कप में उनका प्रदर्शन काफी खराब रहा था और वेस्ली सो दसवें स्थान पर हैं। भारतीय खिलाड़ियों में बात करेंगे तो Viswanathan Anand जी की रैंकिंग ग्यारहवें नंबर पर है। Praggnanandhaa सत्ताईस सौ पचास, Praggnanandhaa थोड़ा और नीचे चले गए थे बट थोड़ा सुधार किया उन्होंने, बारहवें स्थान पर आ गए हैं। और डोमिंगेस पेरेज हैं, ले कॉमलिंग हैं। यहाँ पर डिंग लिरेन की बात करना होगी। डिंग लिरेन विश्व रैंकिंग में और नीचे चले गए हैं, पंद्रहवें स्थान पर। और उनकी जो अभी लाइव रेटिंग है सत्ताईस सौ छत्तीस, तो ऐसा लगता है अब शतरंज ओलंपियाड बचा हुआ है, शतरंज ओलंपियाड में क्या होता है देखना होगा गुकेश का और डिंग का, क्योंकि शतरंज ओलंपियाड में सारे मैच आपके टॉप टीमों से नहीं होते हैं, नीचे के खिलाड़ियों से भी मैचेस होते हैं। तो ऐसे में दोनों खिलाड़ियों की रेटिंग में क्या असर पड़ेगा ये देखना होगा नवंबर में होने वाली विश्व शतरंज चैंपियनशिप से पहले। जहाँ तक मुझे जानकारी है शतरंज ओलंपियाड जो है इन दोनों खिलाड़ियों का आखिरी क्लासिकल टूर्नामेंट होगा और इसके बाद ये नवंबर तक कोई भी क्लासिकल मैच जो है गुकेश और डिंग लिरेन नहीं खेलने वाले हैं। अन्य भारतीय खिलाड़ियों की बात करेंगे तो गुके विदित जो है वो बरकरार है, उन्होंने कोई मैच खेला नहीं है, 2720 के साथ 24वें स्थान पर। थोड़ा सा हम देखना होगा कि अरविंद चिदम्बरम सत्ताईस छब्बीस सौ अंठानवे में पहुंच गए हैं, उनको चार अंक का लॉस हुआ है। और थोड़ा सा हरि कृष्णा जो है उनका प्रदर्शन भी उतना अच्छा नहीं रहा है जो उन्होंने लीग खेली है मेरे ख्याल से, वो छब्बीस सौ छियासी पे पहुंच गए हैं। मेरे ख्याल से एक आ, मुझे याद नहीं आ रहा है कि पिछले 10-15 सालों में मैं याद कर पा रहा हूँ, 10-12 सालों में कि हरिकृष्णा की रेटिंग 2700 के इतना नीचे आई। मतलब वैसे दूसरे खिलाड़ियों के लिए हाई है लेकिन इतना नीचे भी उनकी कभी आई नहीं। अन्य भारतीय खिलाड़ियों की बात करें टॉप 100 में तो Nihal sarin 2668, ये भी 2700 के टच करके वापस आ गए लाइव रेटिंग में। आ, इसके अलावा भारतीय खिलाड़ियों में बात करेंगे तो एस एल नारायणन 93 पर है, पर मेरे ख्याल से इनके ऊपर हैं रौनक साधवानी, मैंने देखा था 2659 पॉइंट्स के साथ सत्तरवें नंबर पर रौनक साधवानी है। तो इस तरह से आप देख सकते हो कि ये भारतीय खिलाड़ी जो है वो विश्व टॉप 10 में हैं यहाँ पर। और अभिमन्यु पौराणिक भी 96 नंबर पर हैं 2639 रेटिंग के साथ। तो ये हैं भारतीय खिलाड़ी पुरुष वर्ग में। महिला वर्ग में पहली बार चार खिलाड़ी टॉप 15 में हैं, लेकिन पहले चाइना को देखिए कि चार खिलाड़ी शीर्ष के चाइना के ही हैं यहाँ पर। हम्पी पच्चीस सौ तीस रेटिंग के साथ छठे नंबर पर है, पर हम्पी शतरंज ओलंपियाड नहीं खेल रही हैं जैसा कि हम सभी जानते हैं। हरिका और यहाँ पर वैशाली ग्यारहवें और बारहवें नंबर पर हैं। उसके बाद दिव्या पहली बार टॉप 15 में आई हैं, पंद्रहवें नंबर पर हैं। और इसके बाद हम बात करेंगे भारतीय खिलाड़ियों में तो तानिया सचदेव जो कि भारतीय टीम में सेलेक्ट हो गई हैं वो 58 नंबर पर हैं, और विलपुला सरायू जो है वो 63 पर हैं। बट मेरे हिसाब से यहाँ पर वंतिका अग्रवाल टीम में सिलेक्ट हुई हैं जब जब रेटिंग का कट ऑफ हुआ था। 2370 रेटिंग अंक है, फिलहाल थोड़ी सी घटी है उनकी रेटिंग, बट वो इंडियन टीम में अपनी जगह जो है वो ऑलरेडी बना चुकी हैं शतरंज ओलंपियाड के लिए।
इसके बाद भक्ति कुलकर्णी 84 नंबर पर हैं, 91 पर सविता श्री हैं और इस तरह से ये भारतीय महिला खिलाड़ी हैं टीम में। जूनियर्स की बात करेंगे अगर हम टॉप टेन की, तो यहाँ पर देख सकते हैं गुकेश, Praggnanandhaa. गुकेश अभी दो साल और जूनियर में रहने वाले हैं। Praggnanandhaa 2005 बोर्ड है, एक साल और रहेंगे जूनियर में। अब्दुल सत्तारोव जो कि टॉप पे पहुंच गए हैं, उनका ये आखिरी ईयर है और कुछ महीनों बाद जूनियर की लिस्ट से उनका नाम हट जाएगा। निहाल का भी नाम हट जाएगा। रौनक साधवानी एक साल और बने रहेंगे, वो नंबर सेवन पे हैं, निहाल छठे पे हैं। और अब खिलाड़ी बड़े हो रहे हैं, देखिए जूनियर खिलाड़ी। मेंदोनसा अभी दो साल और रहने वाले हैं गुकेश के जैसे, वो बारहवें नंबर पर हैं। प्रणव भी चौदहवें स्थान पर पहुंच गए हैं और प्रणेश इक्कीसवें, तो आदित्य मित्तल चौबीसवें, भरत कल्याण सुब्रमण्यम पच्चीसवें स्थान पर हैं। गर्ल्स की बात करेंगे तो यहाँ पर भारत का जलवा दिव्या देशमुख पहले नंबर पर हैं चौबीस सौ तिरासी रेटिंग के साथ। इस इनके बाद वेलपुला सरायू हैं टू थ्री एट वन के साथ सातवें स्थान पर, और फिर रक्षिता रवि हैं सत्रहवें स्थान पर, संहिती वर्षिनी हैं उन्नीसवें स्थान पर। और इस तरह से जूनियर महिला खिलाड़ियों में जो है, बालिका खिलाड़ियों में भारतीय टीम के स्थान है। दोस्तों ये तो विश्व रैंकिंग में बदलाव हुआ है और इसका असर जो है मुझे लगता है एक आध दिन में अभी अपडेट हो जाएगा और फिर हम डिस्कस करेंगे कि क्या संभावना है भारतीय खिलाड़ियों की शतरंज ओलंपियाड जो होने वाला है उसमें जो हमारी टीम की रैंकिंग है। जहाँ तक अभी मुझे जानकारी है, मेरे ख्याल से दूसरे स्थान पे तो भारतीय टीम रहने ही वाली है, यूएसए नंबर वन होगी, लेकिन थोड़ा और डीपली डिस्कस करेंगे क्योंकि अब रैंकिंग के हिसाब से प्लेयर कौन से किस बोर्ड पर आ रहे हैं ये भी लिस्ट सामने आने लग जाएगी। तो इस पर हम बराबर डिस्कशन करेंगे और देखेंगे कि भारतीय टीम की क्या संभावना है इस बार शतरंज ओलंपियाड में स्वर्ण पदक जीतने के लिए। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए ChessBase India. ChessBase India के लिए मैं niklesh जैन, जय हिंद दोस्तों।